Welcome to smart kids, subscribe my channel for more upcoming lesson videos, hello dear student आज हम दहुम जमात में एक नई गजल बनने जा रहे, हमारी गजल का नाम है गजल नमबर 7 जिसके शायर है जफर गोर गोरकपूरी अगर इस चैनल पर आप लोग नहीं हो तो मेरे चैनल को ज़रूर श्री कीजिए, सब्क्राइब कीजिए आज हम दहुम जमात में गजल नमबर 7 पढ़ने जा रहे, इसके शायर है जफर गोरकपूरी सबसे पहले हम पहली बात पर नज़र डालेंगे पहली बात, 1960 की बात है, बंगाल में कहच जिसे हाला थे इस जमाने में मुंबई के एक मशायरे में एक नौजवान शायन ने जभी शेर पढ़ा हाथ कश्मीर बनाने के लिए उठते हैं, भूख कश्मीर को बंगाल बना देती है तो मशायरा गाद दादो तहसीन के नारों से घुंज उठा इस नौजवान शायर का नाम जफर गुरक पूरी था जो बाद में तरकी वसंद तहरीक से वावस्ता हुआ अब यहां पर 1960 की बात है, जैसे हमारा भारत आजाद हो चुका था मत्ब बंगाल जैसे शहर में, मतब बंगाल जैसा जो मुल्क में, वहा Alien पर कहथ पड़ गई, जैसे जहर wonder कहथ पड़ती ही, तो उस मं girlfriend को बते है जब बारिश नी होती है हर तरफ सुखा सुखा हो जाता है जहां पर अनाज के पिदावार भिलकुल नी होती है तो लोग काफी अनाज के लिए परिशान हो जाते हैं तो यहाँ पर मंबई के एक शहर में बड़ा सा मुशायरा हुआ यहाँ पर एक नौजवान शहर ने कौन सा शहर गाया हाथ कश्मीर बनाने के लिए उठते हैं भूख कश्मीर को बंगाल बना देती कश्मीर के लोग जाते हैं कश्मीर को बंगाल बना देती हाँ पर कश्मीर को आखाने हमारे हाथ की उठते हैं हँसा कश्मीर बना देती लेकिन यहां पे जो कश्मीर जैसा शेहर वह पे बंगाल बना देती है, मतलब उस नचल बना जाता है, अगर कहत का मौसम आता है, उस वक्त क्या होता है, मौसम हमारा ख़राब हो जाता है, उस वक्त सिप हर तरफ तरफ गर्मी चाही रहती, विल्कुल बारिष नहीं होती है, जब बारिश नहीं होगी तो अनाज की पैदावार कैसी होगी, कैसे फसले बड़ेगी cya, पएथ पढूदे हैं, ये अनाज की पैदावार कैसी होगी, तुस तरह ज़ेर गोरगपूरी कहह रहे हैं, कि हमारे जो हाथं कश्मिर बशार की लूटभेएं, लेकिन यहां पे जैस पुर्चाइर निंका नाम है जफर गोरकपूरी तरक्षी मतब तरक्षी आफता शायर है जब से पहले उनका तारूप पढ़ेंगे जान पैचान, जफर गौरपूरी पाँज महीं 1935 को जिला गौरपूर का गाँब बैदोली बाबू में पाढ़ हुँ, तरह बच्पईलिय में एने खानदान में मुंब़ी में सिप्ट हो गए जब फ़क गोरणपूरी तरह की पसंद शायरों में एक मुतबिर मुंकाम रखे थे मतलब वो काफी अच्छे शायर थे तरह तरह की शायरी लिखती थे उन्हें बच्चों के लिए भी नहाद कुपसूरत नजमे कहीं हैं मतलब बच्चों के लिए भी उन्हें काफी नजमे लिखी हैं सचाया, तीशा, दावादी, संगे, गोकरों के फूल, चिराग, चश्मेतर, हलकी, ठंडा, ताजा हवा, मिट्टी को हसाना है वगेरा इंकी शायरी मजमुएं जैसे पहले मोबाल इंटरनेट तो नहीं थे ना ही टीवी थे तो लोग किसमें कहानिया पढ़ते थे अगबारों में जानमरों की परिंदों की परियों की और ऐसे कहानिया सुनते थे वह सब कहानी सुनके लोग अपना लुफत उठाते थे अगरे वह स्बुदस को करते थे कहानिया ये अजिक कहले करना लिकेशी Subscribe और फिल्मों के लिए भी लिखते से पहले, रेडियो, टेलिविजन इतना आम नहीं हुआ था कि लोग तीवी भी होगा तो बहुत कम होगा, रेडियो भी कम नहीं होगा, इतना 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 फेमस नहीं था तो लोग जो बच्चे रहते तो पहानिया, दादी, नानी से सुनते 30 जुलाइं 2017 को मुंबई शहर में उनका इंदिकाल हो गया, तो आईए हम सबसे पहले अपने शहर की अपने घजल की शुरुआत करते की शायर कहना क्या चाहता है बदन कुझला गया तो दिल की तावानी से निकलूँगा, मेरे सूरज बंके एक दिन अपती फेशानी से निकलूँगा अब यहां पर शायर पहली नहीं में क्या कहना जाता है, कि अगर मेरे बदन में जखम हो जाए, मैं बूड़ा हो जाओं या मेरी ताकत बिल्कुल खतम हो जाया, मेरे चेहरे का रंग फीका परजा, काला हो जाओं, तो इसका मतलब यह तो नहीं कि मैं कमजूर हो चुका मतलब अपने आप पर पूरा भरूसा है, मुझे मेरी इमानदारी पर, मेरी हिम्मत पर पूरा भरूसा कि मैं एक दिन सूरज की तरह चंपूँगा, जिसे शायर कहना चाहता है, बदन कुछ ला गया तो दिल की तावानी से निपलूँगा, मैं सूरज बंके एक दिन अपनी पर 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 से निपलूँगा, बदन कमजोर हो गया, जिसे हमारी जिल्द है, जिल्द कैसे हो जाती ही, नरम हो जाती है, उसके बाल सफेद पर जाती है, मतलब पूरा अदम पूरी तरह से कमजोर दिखने लगता है, जिसे आपने बूडे नौजवां, बूडे इंसानों को जब भी खंवोनी लगता है, लोग चाहिए, तो यह पे शायर कहीं कह़ा है, अगर मेरा बदन कमजोर हो गया, अगर मेरी रंग पीके पढ़ गया, या मैं बुरा हो गया, या मेरी ताकत खथमुगी तो इसका मतलब ये तो नहीं कि मैं अंधर से कमजोर हो चुका हूं, मैं मु में जब भी रोगा कि मुझे मिटी किया मैंने मैंने रुझ कैनी रुझे जब कमजोर नज़र हों इसका मतलब यह तो नहीं कि मैं कजमें के बाफ हो मेरा भुले में मेरी जाहिरी आंसुय नज़र आ हुए मैं बहुत रहा हो लिगर इन ड़े कर दका CiNew जीनी सकता, मैं जरूर मतब मैं मिट्टी में सही पानी निकाल लोगा, मतब शायर को अपने अपर इतना इतना फरोसा है की आज मेरा वक्त नहीं है, जिसे हमारी जो इंसान की जिंदगी रहती है, मतब आल्ला ताला अपने बंदो को अजमाईशों से आजमाता है, जिसे वो न मैं आप लोगों से वादा करता हूँ, मैं मिट्टी में से पानी निकालना भूती मिश्किल है, क्योंकि हमें पानी तो दरिया समंदर से मिलता है। मैं ऐसा खुप्सूरा रंग हूँ दिवार का अगर निकला तो घर वालों की नालानी से निकलूँगा। मैं तो एकल बाएब गए हुआ, कि दोड़ गए। आपने मुझे से मुझे कशे क्या है। अगर आपके हालात अच्छे नहीं होते हैं, या आपका वक्त ही जाूर। बात नहीं हैर्ग। तो देखो आपके अम्मी अबू भी आप से सही मुखातिजों के बात नहीं करते हैं, आपके यूद की बीबी होगी, आपके जोड़ी को बच्चे होगी, वो भी आजसे के घर वाले, वो भी आपको पूरा वर्रोसा है जो मेरे हाला सब कुछ अच्छ होजाएंगी. जमीर वक में पहोस्त मुँ में फास की सूरत, नमाना क्या समझता है आसानी से निकलूँगा, मतब क्या रहते हैं, अभी हाँ पर जो हमारा जमीर रहता है, जो हमारी अंदर की आत्मा होती है, देखो हम इंसान भले किसी और से जूट बोल सकता है, किसी के साथ गलत पर सकता है लेकिन अपनी अंदर की आत्मा से अपने आप से कभी नहीं दो लेड़ा, क्योंकि जो अच्छा कर रहा है, उसे पता है कि मेरे लिए क्या सही है, क्या गलत है, लेकिन कभी-कभी इंसान महनत कम शक्कत के बावजद भी कभी-कभी ऐसी आजमाईशों में सुलच जाता है, ऐसी यही एक शह है जो तन्हा कभी होने नहीं देती, जफर मर जाओंगा जिस दिन पर रिशानी से निकलूँगा, यही एक शह है जो तन्हा कभी होने नहीं देती, जफर मर जाओंगा जिस दिन पर रिशानी से निकलूँगा, अभी शायर हाकी लाइन में यह कहना चाहता है, कि कि इन्सान भले हुम कैसे भी हुढ सल मुद्ट हो एक एक काम था रूणे को हमारी नौक्षी चलीगा लिंगतोर इसे नौकती से बीरोजगार भरार कि रती है चालो आभर मैरे माभब भी बच्छ औ ने ही वहाइच और दोस्तों अभाब संद अभिन आप्स आप। अपने आप से बात करते हो न, तो हम अपने आप से बात करते हो। यहाँ पर जप्र जपड़ को खेह कि मेरी परेशानी बुछ तो धीक इनकला है, एक ते हम उनके साहर में ढुलतल झांट है, खुदकुशी करना बहुती ही बड़ा गुना तो यहां पर शायद यह करता है कि अगर मैं अपनी जिन्दगी के हालात में अगर तन्हा भी हो गए तो मेरा साथ फोन देरा मेरी जमीर, मेरी जो अंदर की आत्मा है, वो मुझे होसला अवजाई करने हैं, अगर मैं मर जाओंग दुनिया में पैदा हुए तो हमें मरना भी है, तो हमारी मौत भी किसी ना किसी निद्गी है, तो हो, खुदकुशी हमारा यह हल नहीं है, खुदकुशी सबसे बड़ा गुना है, तो हमें हमारी जिन्दगी के मुश्किलातों से सामना करना होगा, जब हमारी अच्छे हाला तो उसकी घजा मंदी की भीना कुछ नहीं हो सकता, तो हमारे लिए कुछ ना कुछ अच्छा ही सोचा होगा. बदल कुछ लाना बदन का बेरोनुक हो जाना, मतब हमारे बदन का जो रंगे बेरोनुक हो गया. मुराद कोई ऐसी बात या तसवर जो हर जमाने में मौजूद है मतलब आजकल की जो दुनिया की वाववा है अगर कोई अमीर है या शकल सूरत का अच्छा या पैसे वाला तो लोग हम उसको जादा तरजी देते जादा हम उसको बैलू जादा उसे हम भाव देते कि अरे फला सक्षे हो दमीर है वत पैसे वाला लेकिन हम जो जो से गरीबों को बुरी हालात वाले को इनसानों को कोई नजर नी डालता कोई उन पर उत्तरस नहीं खाता लेकिन जो रबू लालमीन है काइनत का मालिक है वो हर मखलुक की फिकर करता है हमारे हर बंदी के लेचाए वो जानदार हो परिंदे हो फूल पौदे हो अगर वो हमें दुनिया में लाया है तो हमारी जिम्मेदारिया भी उसने ही लिया क्योंकि वो सक्तर मा का दिल रगता है अगर हम शुक्र करेंगे तो अल्ला ताला हमें और देगा अगर हम शुक्र गुजार बनाए आमिन सुम्मा आमिन इसी के साथ मैं इजाज़त चाहती हूँ अल्ला हाफिस अपना खुब ख्याल रेती है